कुछ दिन लगातार सुबह खाली पेट इन पत्तों को आप खा लें। इनके फ़ायदे देखकर आपके पैरों के तले ज़मीन खिसक जाएगी। इतने फ़ायदे हैं दोस्तों कि आप सोच भी नहीं सकते। चाहे चेहरे के फोड़े फुंसी हो, चाहे बालों में डेंड्रफ की समस्या हो, चाहे सिर पर जुएँ की समस्या हो, बिल्कुल ही यह समस्या हल हो जाएगी। कितने भी पुराने दाग हो, बेरंगी त्वचा हो या फिर हमारे आँखों के चारों ओर काले घेरे हों। तो इसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पर लेना है नीम की पत्तियाँ। नीम का पौधा दोस्तों, नीम का पेड़ जगह जगह लगा रहता है। पुराने समय में तो शायद ये हर घर में लगा रहता है, लगा रहता था, परंतु आजकल ये पौधा सभी घरों में तो नहीं होता है, परंतु आपको यह पौधा आसानी से कहीं रास्ते में या किसी के घर में लगा दिख जाएगा। आपको लेना है नीम की पत्तियाँ। कुछ पत्तियाँ आप इसकी तोड़ कर ले आए दोस्तों। गुणों का भंडार है, औषधियों का भंडार है। आयुर्वेद में नीम की पत्तियों का बहुत ज़्यादा महत्व है, चाहे इसकी पत्तियाँ हो, चाहे इसका स्टेम हो, चाहे इसकी इस निम्बोली हो, चाहे इसके नीम के फूल हो या नीम के पेड़ की छाल हो, सभी बहुत ज़्यादा उपयोगी हैं। बहुत सी बीमारियों से हम बच सकते हैं यदि रोज़ सुबह हम खाली पेट नीम की दो कोमल कोमल पत्तियों को खाते हैं। तो जब भी आप सुबह उठें दोस्तों, खाली पेट दो नीम की पत्तियों को अच्छी तरह से चबा चबा कर खाएं। इससे आप देखेंगे, उसके बाद आप पानी पी लें, इससे आप देखेंगे खून साफ होगा। खून साफ होगा दोस्तों तो अपने आप हमारे चेहरे की जो फोड़े फुंसियां हैं, दाग धब्बे हैं, वह धीरे धीरे ख़त्म होने लगेंगे। एक दिन में तो नहीं दोस्तों, कुछ दिन तो आप ज़रूर लें। सुबह के समय थोड़ी सी कड़वी ज़रूर लगती है नीम की पत्तियां, परंतु कोई बात नहीं, सिर्फ दो पत्ती ही खाना है तो अच्छी तरह से चबा चबा कर खा लें। उसके बाद चाहें आप तो हल्का सा गर्म पानी पी लें और मुंह कड़वा हो जाए तो थोड़ा सा मिश्री का टुकड़ा डाल लें। तो इस तरह से आप नीम की पत्ती का सेवन करें दोस्तों, ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। कुछ दिन सेवन करेंगे ना तो चेहरे पर जो दांत खाज खुजली की समस्या है वह भी दूर होती है। इनकी पत्तियों में एंटीसेप्टिक, एंटीबैक्टीरियल गुण होता है जो कि हमारे शरीर में बैक्टीरिया को पनपने ही नहीं देता। साथ ही नीम की पत्तियों में एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है जिससे कि यह हमारे शरीर के त्वचा रोग को भी दूर करती है। स्किन डिसीज़, दांत खाज खुजली हो गई, एक्जिमा हो गया और कई लोगों को शरीर में बेवजह ही जलन होती रहती, खुजली होती रहती है और, और उससे उन्हें बहुत इरिटेशन होता है। यदि वे इस नीम की पत्तियों को पानी में उबालकर इस पानी को छान लें और इस पानी से नहा लेंगे तो खुजली की जो परेशानी है वह बिल्कुल ही ठीक हो जाएगी। इतना पावरफुल औषधि है दोस्तों, ये गुणों का भंडार है।
और ये पत्तियाँ तो आपको कहीं भी मिल जाएंगी, मैं भी अपने घर के पास से ही लेकर आई हूँ। हर जगह हर गार्डन में भी लगा रहता है नीम का पौधा। बहुत उपयोगी होती हैं इसकी पत्तियाँ। पुराने समय में लोग बीमार क्यों नहीं होते थे दोस्तों? क्योंकि पुराने समय में हमारी दादी नानी लोग अपने बच्चों को रोज़ दो नीम की पत्तियाँ सुबह के समय खाली पेट ज़रूर देती थी, या फिर नीम की पत्तियों का रस भी निकाल सकते हैं, या मेरे जैसे इस तरह से नीम का काढ़ा भी बना सकते हैं। तो काढ़ा बनाने के लिए दो गिलास पानी लिया है, आठ से दस या पंद्रह बीस पत्तियाँ भी अगर आप ज़्यादा बनाना चाह रहे हैं तो पंद्रह बीस नीम की पत्तियाँ डालकर आप इस पानी को अच्छे से उबाल लें। गैस की फ्लेम स्लो कर दी है और तब तक उबालना है जब तक पानी का रंग ना बदल जाए, नीम की पत्तियों के जो पोषक तत्व हैं वह इस पानी में ना आ जाए। तो ये पानी बहुत ही पावरफुल है दोस्तों। अब आप देख सकते हैं नीम का पानी बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इस पानी से यदि छोटे बच्चों को नहला देते हैं, मान लीजिए पहले समय बीमारी होती थी ना दोस्तों, जैसे ये सब बीमारी होती थी छोटी माता और ये, इसमें पुराने समय क्या करते थे, तब डेटॉल और एंटीसेप्टिक लोशन नहीं हुआ करते थे, तब नीम के पानी से ही नहला दिया जाता था। तो उससे त्वचा संबंधित जो भी रोग होते हैं, जो भी कीटाणु होते हैं, वह खत्म हो जाते हैं। तो फ्री में ही है दोस्तों, आप कह सकते हैं ये पत्तियां तो आपको कहीं भी फ्री में मिल जाएंगी। बिना पैसा खर्चा किए ही हम बहुत सी बीमारियों से बच सकते हैं। परंतु नीम की पत्तियों का आप ज़रूर इस्तेमाल करें, बहुत फ़ायदेमंद होती है नीम की पत्तियाँ। और आप चाहें दोस्तों यदि पत्ती नहीं खा सकते हैं तो इसका जो हमने ये जो काढ़ा बनाया है, आप वन फोर्थ कप इसका काढ़ा भी पी सकते हैं। इसका काढ़ा पी लेंगे ना, आप खुद देखेंगे शरीर में जो हमारा खून है वह शुद्ध होगा, इससे फोड़े फुंसियाँ उगना बंद होंगे। और इस पानी से यदि हम नहा लेते हैं, सिर में लगा लेते हैं, बालों में लगा लेते हैं, तो बालों में जो डेंड्रफ की समस्या है, खुजली की समस्या है, या फिर बालों में कई बार जूं ज़्यादा हो जाती हैं, उसके कारण भी हम परेशान होते हैं, तो जूं की परेशानी से भी आपको छुटकारा मिलेगा। तो औषधियों का भंडार है दोस्तों। इसके अलावा आप चेहरे पर लगाएंगे ना, इसका पैक बनाकर नीम की पत्तियों को पीस लें, इसका पेस्ट यदि चेहरे पर लगाएंगे तो चेहरे पर चमक आएगी, चेहरे का रंग साफ होगा, आंखों के चार, चारों तरफ जो काले घेरे हो जाते हैं, डार्क स्पॉट की जो परेशानी हो जाती है वह भी बहुत हद तक के दूर होगी नीम की पत्तियों का पेस्ट लगाने से। इसके अलावा दोस्तों सौंदर्य में तो इसका भरपूर यूज़ किया जाता है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि सौंदर्य में इसका जो यूज़ किया जाता है, इसका तेल बनाया जाता है दोस्तों। आप कोई सा भी तेल लें, नारियल का तेल, तिल का तेल लें और नीम की 10-12 पत्तियों को तेल में पका लें। कम से कम 4-5 मिनट स्लो फ्लेम पर पकाएं ताकि नीम की पत्तियां अच्छी तरह से जल जाएं, उसमें और उसके बाद उस तेल को छान लें। और जो ये नीम ऑयल है ना, यदि आप अपने फोड़े फुंसी पर लगाएंगे, जले की जगह पर लगाएं, तुरंत ही ठीक होगा दोस्तों। इसके नीम की पत्तियों के बेमिसाल फायदे हैं दोस्तों। तो सुबह खाली पेट दो नीम की पत्तियों को आपको ज़रूर चबा चबा कर खाना चाहिए। इसके अलावा कई बार आपने देखा होगा बच्चों के पेट में कीड़े हो जाते हैं, तो कीड़े हो जाते हैं उस समय भी यदि आप उन्हें नीम का काढ़ा देंगे तो पेट में कीड़े नहीं पड़ेंगे, के, पेट के कीड़े बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएंगे। आपने देखा होगा दोस्तों बहुत से पौधों में कीड़े लग जाते हैं। नीम का पेड़ एक ऐसा पेड़ है जिसमें कभी भी कीड़े नहीं लगते हैं, बल्कि जिन पौधों में कीड़े लग जाते हैं उनमें यदि नीम की पत्तियों को पीस कर उस पानी को हम छिड़कते हैं तो उन पौधों के कीड़े भी मर जाते हैं, उन पौधों के कीड़े भी खत्म हो जाते हैं। इतना अच्छा होता है, हमारे पर्यावरण को शुद्ध करता है नीम का पौधा, नीम की पत्तियां। तो इसे अपने रोज़ के आहार में ज़रूर शामिल करें। सुबह खाली पेट दो पत्तियां खाएं या इस तरह पत्तियों को पीस कर उसका जूस बना लें। एक या दो चम्मच जूस ज़रूर लें। बच्चे हैं तो एक चम्मच दें, हम बड़े दो चम्मच जूस भी पी सकते हैं। मुंह यदि कड़वा लगे तो आप थोड़ा सा पानी पी सकते हैं और ज़्यादा कड़वा लगे तो कुछ मीठे में मिश्री का टुकड़ा डाल लें। मिश्री जो कि बहुत अच्छी होती है, हमारे शरीर को ठंडक देती है, हीमोग्लोबिन लेवल को बढ़ाती है, साथ ही साथ आपके मुंह के स्वाद को भी अच्छा कर देगी, मुंह का कड़वापन भी दूर हो जाएगा। दांतों में कीड़े लग जाते हैं दोस्तों, तब भी आप नीम का ये जो पेस्ट है थोड़ा सा दबा लें दोनों दांतों के बीच में, बिल्कुल ही दांतों के कीड़े खत्म हो जाएंगे। नीम के तेल का मंजन कर सकते हैं आप, उससे दांतों के दर्द से राहत मिलेगी। मलेरिया, चिकनगुनिया और जैसे डेंगू जैसे बुखार में नीम का काढ़ा दे देंगे तो भी आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। तो बहुत ज़्यादा औषधि गुणों का भंडार है नीम के पौधों, पौधा खुद भी, नीम की पत्तियां, नीम का तेल और नीम का काढ़ा। तो इसे आप अपने आहार में ज़रूर शामिल करें। सुबह खाली पेट ही लें, दो कोमल पत्तियां चबाएं, नीम का रस ले सकते हैं। नीम के पेस्ट को चेहरे पर लगाएं, बालों पर लगाएं, स्कैल्प पर अच्छी तरह से मसाज करें। आप देखेंगे डैंड्रफ की समस्या हल होगी, बालों का झड़ना कम होगा। यदि हमारे सिर पर कोई बीमारी नहीं होगी तो बाल अपने आप ही हेल्दी रहेंगे। तो दोस्तों इन्फॉर्मेशन कैसी लगी? यदि नीम के पौधे के बारे में, पत्तियों के बारे में, रस के बारे में ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ मेरे चैनल Shikha's Kitchen को सब्सक्राइब जरूर करें, कमेंट जरूर करें दोस्तों कि वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching.